हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन. कह रहा है कि when one when pent 1-ene is treated with mercury acetate in methanol and the resulting product is reacted with NaBH4, what is the primary organic compound which result? तो कह रहा है कि हमारा कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड बनेगा जब पेंट वन इन, तो एक, दो, तीन, चार और पाँच, ये पेंट वन इन हो गया बेटा मेरा, सी एस टू, यहाँ पर सी एस थ्री, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन, यहाँ पर हाइड्रोजन और यहाँ पर हाइड्रोजन है। ये मेरा पेंट वन इन हो गया। इसकी रिएक्शन करवा रहा हूँ बेटा मैं मरकरी एसिटेट के साथ, that is H G O A C का होल ट्वाइस है बेटा, ठीक है। साथ में यहाँ पर C S three O H है, ठीक है, reacted with N I B H four, ठीक है, रिजल्टिंग प्रोडक्ट को रिएक्ट करा रहे हैं बेटा N A B H four के साथ, ठीक है। जो फाइनली हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो हमसे पूछा जा रहा है। तो ये रिएक्शन आपको ध्यान है कौन सी है, तो ये बेटा ऑक्सी मर्कुलेशन डी मर्कुलेशन रिएक्शन है। इसमें क्या होता है बेटा मेरा, इसमें आप देखो तो बेटा मार्कोवनिकोव एडिशन होता है। क्या होता है बेटा मेरा, मार्कोवनिकोव एडिशन हो रहा होता है, ठीक है। जिसमें क्या होता है बेटा मेरा, देखिए यहाँ पर ये पार्ट है ना, इससे मेरा कौन सा पार्ट जाएगा बेटा मेरा, एक्चुअली में यहाँ वाटर होता है तो ओ एच पार्ट जाता है, यहाँ से जाएगा बेटा मेरा सी एस थ्री वाला पार्ट। कौन सा पार्ट जाएगा बेटा मेरा, सी एस थ्री नहीं, ओ सी एस थ्री वाला पार्ट ना, ओ सी एस थ्री वाला पार्ट ध्यान रखना। इससे क्या हो जाएगा बेटा मेरा, अगर वाटर होता है तो ओ एच जाता है, तो यहाँ पे ओ सी एस थ्री जाएगा, और इस पार्ट से बेटा मेरा रिडक्शन होता है लास्ट में एच जाता है। बस इतना ही ध्यान रखना अपने को। किसमें बेटा डबल बॉन्ड पे एडिशन होती है, तो इसमें एडिशन किसकी हो रही है, जनरली बेटा वाटर और उसकी होती है, हम वाटर का एडिशन करा रहे हैं, पर यहाँ पे सी एस थ्री ओ एच, इसका मतलब O C S three, O C S three negative और एच पॉजिटिव पार्ट की हमारी एडिशन होगी। अब एडिशन होगी कहाँ पे बेटा, जहाँ पे एच ज़्यादा है बेटा वहाँ क्या जाएगा मेरा, मार्कोनोव एडिशन का मतलब यही है, जहाँ एच ज़्यादा है वहाँ एच जाएगा, जहाँ एच कम है वहाँ O C S three part जाएगा। मतलब फाइनल जो प्रोडक्ट बनेगा बेटा वो क्या होगा, सी एस थ्री, और कोई बेटा मेरी रीअरेंजमेंट नहीं होती इसमें ना। तो एच कहाँ ज़्यादा है बेटा, इस, इस कार्बन पे एच ज़्यादा है बेटा, तो इस पे एच चला जाएगा, दूसरे कार्बन पे ओ सी एस थ्री चला जाएगा, इस तरीके से, ठीक है। ये बन जाएगा मेरा फाइनल प्रोडक्ट। अब इसका नाम लिख देते हैं बेटा सिंपल सा, इसका आई यू पी नाम लिख देते हैं, नंबरिंग कर देते हैं। तो नंबरिंग कैसे होगी मेरी, वन, ये टू, थ्री, ये मेरी फोर और मेरा फाइव। सेकंड नंबर बेटा मेरा क्या आ रहा है, एक सब्सटेंट आ रहा है, दैट इज मिथॉक्सी बोलते हैं बेटा इसको। तो टू क्या बोलेंगे बेटा इसको, टू मिथॉक्सी पेंटेन, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे थ्री मिथॉक्सी लिख दिया, इथॉक्सी तो है ही नहीं वैसे पहली बात, तो वन मिथॉक्सी नहीं है बेटा, टू मिथॉक्सी है, तो ये भी इनकरेक्ट हो गया, टू इथॉक्सी नहीं है, hence option number D perfectly correct है, two methoxy pentane. I hope you understand the answer. Thank you so much.